च्छेचे लोगा नरसंगार कर देता है अब परसासन कहां सोया है इसकी बच्ची के साथ ये तुहां के अल्पसंक्यक भी ब्रह्मन समाज के और इस तरह से उसको प्रितत किया जा रहा है उसको परिसान किया जा रहा है अपराधी को मडर को बचाया जा रहा है, जो मडर करता है उसको case को divert किया जाता है, कभी प्रिम परसंग कह देगा, कभी जमीनी भी बात कह देगा, कभी कह देगा कि आपसी लड़ाई और इस तरह से divert कर देगा, पीट-पीट करके मारा जाता है तो उसको हाट अटेक अपोसमाटम में भी रिपोर्ट वही निकलबा देता है ये पूरी तरह से रजकता है हमने चरपांच घटना का जिक्र किया था लेकिन उहां का परसासन किस तरह से पैसे से प्रभावित हो के ब्रजटाचार इतने चरम प विक्षण लिए रहते तो छेचे लोग का नरसंगार कर देता है और परसासन कहां सोया है इसकी बच्ची के साथ ये वहां के अलपसंख्यक है ब्रहमन समाज का ब्यक्ति और इस तरह से उसको पृति तद्द किया जारह है उसको प्रिशन किया जा रहा है हम लोगों ने कहा कि इमंदारी से प्रसासन एक्षन ले लेकिन अथाना नो एस पी पूरी अरजकता का माहोल अप्राधियों का मनोबल चरम पर पहुंच गया है और आज एक परिवार को साफ कर दिया अच्छे लोगों को गोली मार दिया कोई उस परिवार में नहीं बचा है एक भाई बेचाना मुश्किल से है डड़ा हो सामा और इसके पीछे यही भी रहता है कि यह लोग पलायन करे यह इस तरह की घटना पूरे भाई का वातावरन बना रहा है और मुंगेर के अंदर मुंगेर लकी स्राइग के अंदर हस्तिनापूर के गुलामों को ले जाते हैं जो सबसे भरस्तम लोग रहता है उसको पोस्टिंग करते हैं जो उनके इसारे पर नाचे उहां के सन सजब आएंगे तो उसका बोडर से ही स्वागत करेंगे साथ रहेंगे और वो जाएंगे तो फिर किसी की सुरक्षा की चिंता नहीं करेंगे माल कमाने के अलाबे कोई इंटेस्ट कोई हम तो का अधिये के महराम चिछ के पती की हत्या हुआ यह महराम्चक में टाल में दलिस समधाई का था उसको अगोब सेंगेनों इसको माथा तूरा गया था फ्रत एक्सीडमन करके उसको लिपा पोति कर दिया है कि का घ्टा कर दिया हम यह एक ऐस्छोड podcast मींच और पोसमाटम में के हाट अटेक हो गया कैसे मडर केस को डाइभट किया जाता है अभी एक जादो जीकी हत्या हुआ है उस हत्या को भी हमने अस्टेटमेंट दिया उसे लड़के ने बताया कि पैसे लेकर 12 रुपय लेकर के डाइभट कर दिया कि वो अभियुक्त नहीं है जो मु गारेगा और ये एक बर्स से जब से ये महागटबंधन की सरकार है पोस्माटम भी गलत रिपोर्ट देता है और एस्पी और ठाना परवारी खुल करके अपराधियों के पक्ष में खड़ा होता है जो सत्ता के लोग इसारा करता है क्यों इसे भरस्ट पदादिकारी की इतनी ये रिजन में ये सारी गतना गटीत हुआ इन लोगों को रहने का क्या आऊचित है इमेडियेट इन लोगों को हटाए हूँ सी मैं सिता मढ़ी जा रहा हूँ है सिता मढ़ी में भी सितर से जहरी लिद सराब से जो मौत हुई है ये नरसंगार बिहार के अंदर सत्ता पोसित नरसंगार चल रहा है ये सत्ता में बैठे लोग नरसंगार खुल करके कर रहे हैं और परसासन सत्ता के इस सारे पर मुख दर्सक लाचार और बेबस है और अप राधियों को खुल करके बचाने का केल खेल रहा है सत्ता में बैठने का इसे लोगों को कोई उचित नहीं है हम तो राजपाल महोदै से भी पहले भी कहें कि हच्छेप कीजिए बिहार में अरजक्ता का बातावरन है यह अब जंगल राज नहीं गुंडा राज में तबदिल हो चुका है सत्ता से हटाईए इन लोगों को नहीं तो यह अब जाती है उनमाद आज लकिस राई के अंदर की घटना एक जाती है उनमाद का रूप दिया जा रहा है अगरे समाज के लोगों को ड़ाने का एक माहौल खरा किया जाता है कभी दल सत्ता प्राप्त के लिए हर कुकर्म करने के लिए तैयार है क्या लगता है जाती है जंगना बिहार के लोग देख चुका है कि यह जाती है नरसंगा और जाती है उनमाद पैदा करके किसी जात का कल्यान नहीं किया यह सरकार की मनसा है कि यह उनमाद पैदा हो वर्ग संघर् हम लोगों ने जो लोग कहा हम कहा कि आप लोग चिंता नहीं करें सामाजिक समरस्ता बनाए रखें ये सरकार चार ही कि उनमाद पैदा हो जाती मैं आपस मैं लरे अपरादियों का मनोबल बढ़ाया जा रहा है खुल करके अपराद के लिए उसे छूड़ दी जाती है जब बियार का मुखमंतरी कहे कि ये जंगल राज नहीं जंता राज है तो खुल करके उस जंता राज को गुंडा राज में तबदिल कर रहा है इसकी जांच के उन्हें कराती आज इतने नरसंगार अभी बताईए बंबी स्पोर्ट हुआ है समस्तिपूर में और समस्तिपूर के बंबी स्पोर्ट को कहते है पटाका भी स्पोर्ट मुंगेर में बंबी स्पोर्ट होता है भागलपूर में आपके बाका में इस तुष्टी करन की राजनीत में अब संखकों को बोट की राजनीत में आप क्या खेल खेल रहे हैं ये आतंकबाद अपराध और उगरबाद को संड़चित करिएगा बिहार में कैसे सुधार होगा कैसे निवेसक आएंगे कैसे रोजगार बढ़ेगा आपके मानसिक्ता बिहार को जातिये उनुमाद में डालन है और उसी का पड़ी नाम लखी सराय है